Hello students, welcome to Magnet Brains. आज हम दुर्वा का जो नया चैप्टर लेकर आए हैं वो है एक कविता। कविता क्या है? hum dharti ke lal. मतलब लाल कौन है? बच्चे हैं। ये भाई भविष्य कौन होता है? बच्चे होते हैं भाई। किसी भी जनरेशन में कहीं का भी भविष्य होते हैं वहाँ के बच्चे। तो अब यहाँ बच्चों से बोला जा रहा है कि hum dharti ke lal हैं और किस तरीके से हम धरती में चेंजेस लाएंगे। ये जो धरती हमारी है, जो संसार है, इसमें जब हम बड़े होंगे तो हम कैसे कैसे चेंजेस लाएंगे और उनसे क्या क्या होगा, इस कविता के अंदर हम देखेंगे। इस कविता के जो रचयिता हैं वो कौन है? शील। जो कवि हैं वो शील हैं। उन्होंने बड़ी अच्छी सी एक कविता रखी है हमारे सामने कि भविष्य जो है बच्चों के हाथ में होता है, तो बच्चे किस किस तरीके से उनमें बदलाव ला सकते हैं। चलिए देखते हैं, कविता पढ़ते हैं, उसका अर्थ समझते हैं और फिर उसको भावार्थ लिखने का तरीका भी देखेंगे। तो क्या है? देश हमारा धरती अपनी, hum dharti ke lal, नया संसार बसाएंगे, नया इंसान बनाएंगे। सुख सपनों, सुख सपनों के ये स्वर गूंजेंगे, मानव की मेहनत पूंजेंगे। नई कल्पना नई चेतना की हम लिए मशाल, हम समय को राह दिखाएंगे। तो अब यहाँ क्या है, बच्चे बोल रहे हैं कि जब हम, अब हम क्या करेंगे, हमारे हाथ में जो है अब ये दुनिया आने वाली है, तो हम इसमें कैसे बदलाव लाएंगे। कैसे हुआ? देश हमारा, तो बच्चे क्या कह रहे हैं, ये देश हमारा है, ये धरती भी हमारी है और हम इस धरती के लाल हैं। लाल का मतलब क्या है, ये माँ होता है ना, माँ का लाल, यानी कि ये हमारी माँ है और हम इसके पुत्र हैं, हम ही इसको सजाएंगे, संवारेंगे और इसकी रक्षा करेंगे। नया संसार बसाएंगे, मतलब यहाँ पे जो लोग हैं, जो भी लोग बने हुए हैं, जो भी हैं, हम उनमें जितनी भी गलत चीजें हैं हम उनको हटा देंगे। एक ऐसा संसार बनाएंगे जिसमें सब कुछ अच्छा होगा, सब लोग अच्छे होंगे। तो वही दिया है, नया संसार बसाएंगे, नया इंसान बनाएंगे। इसका मतलब ये नहीं कि हम जितने हैं सबको हटा देंगे उसकी जगह नया लेके आएंगे। कहने का मतलब है जितनी भी खामियां हैं, बुराइयां हैं, उन सभी को हम हटा देंगे। सुख स्वप्नों के स्वर गूंजेंगे, और जब हम नया बना देंगे तो वो संसार कैसा होगा, सुख और सपने होंगे। जैसे हम लोग सपनों में जैसा संसार देखते हैं, चारों तरफ सुख होता है, खुशी होती है, वैसा एक संसार बन जाएगा। चारों तरफ वैसे ही स्वर गूंजेंगे। मानव की मेहनत पूजेंगे, और जो मानव मेहनत करते हैं, जो मेहनत कश हैं, उनको सही में उनके दाम मिलेंगे। कहते हैं ना, मेहनत करो और उतना आपको मुआवजा नहीं मिलता, आपको उतनी मेहनताना नहीं मिलता है। तो यहाँ पर क्या है, जब इंसान उतनी मेहनत करेगा तो उसकी पूजा होगी। मेहनती इंसान ही आगे जाकर भविष्य में सफल होगा। इसलिए जो भी मेहनत कर रहा होगा हम उसकी पूजा करेंगे।
नई कल्पना नई चेतना की हम लिए मशाल, समय को राह दिखाएंगे। और समय को राह दिखाने का मतलब क्या है कि आने वाला जो समय है उस समय में हम नई स्फूर्ति भरेंगे, मतलब नई सोच लेकर आएंगे, हर चीज नई करेंगे। जो शुरू से ढर्रे से चली आ रही है उनमें जितनी बुराइयां हैं उन सभी खामियों को हम हटाकर नई कल्पना, यानी कि जितनी भी नई आप सोच ला रहे हो उन सभी को हम जो है आगे राह दिखाएंगे। राह दिखाने का मतलब जितने आपने सपने देखे हैं, आप जितना भी सोच रहे हैं उन सभी सपनों को हम आगे चल के साकार करेंगे। या अभी तो हमने अर्थ समझ लिया, अब इनके भावार्थ को हम कैसे लिखेंगे देखिए। इस कविता में कवि ने एक सुनहरे भविष्य की रचना के लिए संकल्प के बारे में लिखा है। बच्चे हैं ना, बच्चे संकल्प कर रहे हैं कि हम अपना देश ऐसा बनाएंगे। कवि कहता है यह देश और यह धरती हमारी है और हम सभी धरती के लाल हैं, यानी इस धरती की संतान है। वो हमारी माँ है और हम सभी उसकी संतान हैं। हम एक नई दुनिया बसाएंगे और नया इंसान बनाएंगे, यानी अभी जिस दुनिया को हम देखते समझते हैं उसमें हम सुधार करेंगे और लोगों को बेहतर इंसान बनाएंगे। यानी कि उनमें जितनी खामियां हैं, बुराइयां हैं, उन सभी को हम हटाएंगे और चीजों को सुधारेंगे, अच्छा बनाएंगे। उस नई दुनिया में सुख ही सुख होगा और इंसान की मेहनत की सही कीमत लगेगी। यानी कि जो अब अब जब हम सब सुधार कर देंगे, जैसी धरती बन जाएगी, बनने के बाद क्या होगा, चारों तरफ सुख होगा। जो सपनों में हम जो सुख सुख भरा संसार देखते थे, अब क्या होगा, वो सुख भरा संसार हमारे असलियत में हम सामने लेकर आएंगे। हम्म और इंसान जो भी जितनी भी मेहनत करेगा उसे एकदम सही कीमत मिलेगी, उसकी पूजा होगी उसकी मेहनत की। नई सोच नई उम्मीदों की रोशनी लेकर हम समय को एक नया रास्ता दिखाएंगे। समय मतलब, अब समय का मतलब जो आने वाला आने वाला समय रहेगा, यानी जब अभी जैसे हम हैं तो आगे जितना भी आएगा उसमें हम अपनी नई सोच और नई उम्मीद लेकर हम इस दुनिया को आगे बढ़ाएंगे। तो देखिए लिखते समय हम क्या करते हैं, जब भी हम भावार्थ लिखते हैं तो पहली लाइनों में हमने कवि के बारे में लिखा, कवि के बाद में वो जो भी आपको इस पैरा में बताने जा रहा है उसे हम एक लाइन में एक्सप्लेन कर देंगे। तो एक लाइन में हुआ ना, कवि एक सुनहरे भविष्य की रचना के लिए संकल्प के बारे में लिखा, फिर उसके बाद उसका अर्थ हम शुरू करते हैं। तो भाव अर्थ क्यों होता है, हमने उस पैरे के भाव को पहली लाइन में बता दिया तो वो भाव हो गया। फिर जो लाइनें हमने अभी पढ़ी थी उसका अर्थ हुआ, उसके बाद हमने उसका अर्थ लिख दिया, इसलिए ये भावार्थ कहलाता है। भाव प्लस अर्थ, भावार्थ।
पहले क्या होता था, जब पहले लिखा जाता था तो संदर्भ होता था, प्रसंग होता था, फिर अर्थ होता था। लेकिन अब क्या जो पैटर्न है, अब तीनों चीजों को एक ही में मर्ज कर दिया गया है। संदर्भ में हम लिखते थे कि इसके कवि कौन है, कहाँ से लिया गया है, ये सब चीजें रहती थी। प्रसंग में हम भाव बताते थे कि इस पूरे पैरा में भाव क्या दिया गया है, फिर उसके बाद हम अर्थ लिखते थे। लेकिन अब क्या है, वो तीनों चीजें ही हमने एक में कर दी हैं। तो वो एक में करने के कारण वो क्या बन जाता है, भावार्थ बन जाता है। चलिए अब आगे का पैरा देखते हैं। एक, एक करेंगे हम जनता को, सींचेंगे समता ममता को, नई पौध के लिए पहनकर जीवन की जयमाला रोज त्योहार मनाएंगे। तो अब इन्होंने क्या बोला, जो लोग आपस में इधर उधर कहते हैं ना बट चुके हैं जाति धर्म के नाम से, हम उन सभी में एकता लेकर आएंगे। मतलब उनके बीच के भेदभाव, ऊंच नीच, जाति धर्म हम सभी को हटा देंगे और उन सभी को हम एक कर देंगे। और क्या है, सींचेंगे समता ममता को, यानी कि उन सभी में हम बराबरी बराबरी लेकर आएंगे। एक करने का मतलब क्या हुआ कि जितने भेदभाव हटा दिए और सभी को हम बराबर करके ले आएंगे। नई पौध के लिए पहनकर जीवन की जयमाला, और जो नया आने वाला समय है, यानी कि अब जो हमारे हम जो करने जा रहे हैं, जो नया समय आएगा उसके लिए हम क्या करेंगे, जीवन की जयमाला, यानी कि अब हम ऐसा संसार बना देंगे वहां पे चारों तरफ सुख ही सुख होगा और डेली त्योहार मनेगा। रोज जैसे त्योहार होता है, त्योहार में लोग बहुत खुश होते हैं, एकदम फेस्टिवल रहता है, उमंग रहती है, हर तरफ सजावट रहती है, सब कुछ होता है। तो हर रोज हमारा ऐसा होगा जैसे कि त्योहार मनाए जा रहे हैं, ऐसी खुशी चारों तरफ व्याप्त होगी। कैसे लिखेंगे अब इसको, हम जनता को एकता के सूत्र में बांध देंगे और उनके बीच के भेदों को मिटा देंगे, यानी कि उनके बीच होने वाले भेदभाव, जाति धर्म, ऊंच नीच, जात पात सब कुछ मिटा देंगे और उनमें हम बराबरी लेकर आएंगे। हम नई सफलताओं का स्वागत करने के लिए जीवन के जोश में भरकर रोज त्योहार मनाएंगे, यानी कि जो हमारा आने वाला जितना समय होगा उसमें हम इतना जोश भर देंगे कि पर डे जैसे हम त्योहार मनाते हैं हमारे अंदर उमंग होती है, वैसा ही हमारे अंदर जोश होगा। जब हर दिन खुशियों से भरा होगा तो यह किसी त्योहार से कम नहीं होगा, क्योंकि जब सब कुछ अच्छा होगा, सब खुश होंगे, सब सुखी होंगे, तो चारों तरफ त्योहार त्योहार जैसा ही माहौल रहेगा। सौ सौ स्वर्ग उतर आएंगे, सूरज सोना बरसाएंगे, दूध पूत के लिए बदल देंगे तारों की चाल, नया भूगोल बनाएंगे, नया संसार बसाएंगे। तो अब इन्होंने यहां पर क्या बोला है, सौ सौ स्वर्ग उतर आएंगे, सूरज सोना बरसाएंगे, यानी कि जब हम ये सब बदलाव कर देंगे तो धरती कैसी हो जाएगी, जैसे स्वर्ग होते हैं। सौ स्वर्ग मिलकर जैसा बनेगा वैसी ही धरती हो जाएगी, धरती इतनी अच्छी हो जाएगी।
और सूरज सोना बरसा, और उस नए जीवन में, उस नई धरती पर जब सूरज निकलेगा तो वहां रोशनी के साथ धरती पर सोना बरसेगा। ऐसा हम धरती बना देंगे, हम धरती को स्वर्ग, ऐसा स्वर्ग जैसा संपन्न बना देंगे। यानी हर तरफ क्या होगा, सब लोग खुश होंगे, सब संपन्न होंगे, किसी के पास गरीबी नहीं होगी, सब धन्य धान्य से भरे हुए सब अच्छे रहेंगे, सबके पास अच्छी संपत्ति होगी, धन होगा, दौलत होगी, सब सुखी होंगे। अब क्या है, दूध पूत के लिए बदल देंगे तारों की चाल, यानी कि आने वाला समय जो होगा, दूध पूत मतलब पुत्र और दूध, यानी कि जैसा जो छोटे बच्चों के लिए जैसे होता है ना जरूरी दूध, बच्चे के लिए छोटा सा हो उसको दूध जरूरी होता है, उसी तरीके से क्या होगा, हम हर किसी की जरूरतों के लिए अगर हमें जरूरत पड़ेगी तो हम इन तारों की चालों को भी बदल देंगे। हम इतनी मेहनत करेंगे कि किसी को, मतलब यहाँ पर तारों की चाल बदलना तो असंभव है, तो यहाँ कहने का तात्पर्य यह है कि किसी को भी कोई तकलीफ ना हो, हम असंभव कार्य को भी संभव करने के लिए तैयार रहेंगे। नया भूगोल बनाएंगे। नया भूगोल मतलब जब हम तारों की चाल बदल देंगे तो भूगोल भी बदलेगा भाई, ये भी संभव है। भूगोल मतलब होता है ना पृथ्वी में जो चीजें जैसी रहें, परिस्थितियां हैं, तो वहां पर वो चीजें जब हम बदलेंगे तो बिल्कुल भी नया संसार बन जाएगा। जब भूगोल बदलेगा, तारों की चाल बदलेगी, तो सब कुछ नया बन जाएगा। यानी इस लाइन का मतलब क्या हुआ, यहाँ से तारों की चाल बदल देंगे, तारों की चाल, नया भूगोल बनाएंगे, नया संसार बनाएंगे। इसका मतलब क्या है कि हम सबको संपन्न, खुशी, हर्षोल्लास, उनके दुख को मिटाने के लिए असंभव कार्य को भी हम करने के लिए तैयार रहेंगे, चाहे हमें कुछ भी करना पड़े। कैसे लिखेंगे हम? हमारी मेहनत से धरती पर स्वर्ग जैसा माहौल होगा, यानी कि चारों तरफ स्वर्ग ही स्वर्ग होगा, जहां सूरज की किरणों से सोने की बारिश होगी। चारों तरफ क्या होगा, बारिश हो रही होगी सूरज की किरणों की, यानी हर तरफ धन धान और हर्षोल्लास होगा। आने वाले भविष्य के लिए हो सका तो हम तारों की चाल तक बदल देंगे, यानी असंभव लगने वाले कार्य को भी कर देंगे। अगर कोई चीज ऐसी पड़ेगी तो जो असंभव हो हम उसको भी करने के लिए तैयार रहेंगे। उसके बाद हम बिल्कुल ही नई दुनिया बनाएंगे। अब उसके बाद हेलो स्टूडेंट्स, welcome back. जैसे कि हम अभी थोड़ी देर पहले एक चैप्टर पढ़ रहे थे, क्या था, hum dharti ke lal. ये एक कविता थी और कविता में बच्चे बता रहे थे कि किस तरीके से वो आने वाले जो है धरती उसको बनाएंगे, सजाएंगे, संवारेंगे और उसमें किस तरीके का संसार बसाएंगे और धरती कैसी हो जाएगी, ये सभी हमने पढ़ा और जाना। अब उसी पे आधारित कुछ प्रश्न हमारे सामने प्रस्तुत किए गए हैं। तो उसमें पहला प्रश्न क्या है, नीचे लिखी पंक्तियां पढ़कर उत्तर दो। यानी कि आपके सामने पंक्तियां दी हैं और उससे ही आपसे कुछ प्रश्न पूछे गए हैं। क्या है, नया संसार बसाएंगे, नया इंसान बनाएंगे। तुम्हारे विचार से नया संसार बसाने और नया इंसान बनाने की जरूरत है या नहीं, कारण बताओ।
अब ये तो नहीं है कि भाई नया संसार बसाएंगे, यहाँ पर तात्पर्य ये नहीं है कि जो चल रहा है उसे हम खत्म कर देंगे, डिस्ट्रॉय कर देंगे, तब हम नए बनाएंगे। यहाँ पर मतलब है हम उनमें सुधार को लेकर आएंगे। यहाँ पर किसी को खत्म करने की बात नहीं की जा रही है, जो संसार है उसी में सुधार लाने की बात की जा रही है। तो यहाँ पर हमें खत्म नहीं करना, नया संसार को बसाने की जरूरत नहीं है, खाली उसमें सुधार की जरूरत है। तो क्या देंगे? हमारे विचार से नया संसार बसाने या नया संसार बनाने की आवश्यकता नहीं है। संसार इंसान से बनता है। अब ये जो संसार बना है ये किससे बना है? इंसानों से ही तो बना हुआ है। संसार अपने आप में तो कुछ नहीं है भाई। वो हमारे भाई संसार हम क्यों बोल रहे हैं? इंसान है इसलिए हम बोल रहे हैं, और इन्हीं इंसानों से संसार बना है। तो इंसान में सुधार की जरूरत है। तो क्या दिया है? अतः बदलाव की आवश्यकता है तो वह केवल इंसान में है, जो मनुष्य है उसमें बदलाव की जरूरत है। यदि इंसान में सुधार हो जाता है तो वो संसार अपने आप नया हो जाएगा। अगर उसमें सुधार हो गया तो इंसान अपने आप नया हो जाएगा। यदि हम नया संसार बनाते हैं या नया इंसान बनाते हैं तो इसमें इस बात की गारंटी नहीं कि उसमें समस्याएं, असमानताएं नहीं होंगी। मान लीजिए इन सबको खत्म करके हम नया बनाते हैं, नहीं कहीं दुनिया ले जाकर बनाते हैं, तो उनमें कहीं मुसीबतें नहीं आएंगी, कुछ असमानताएं नहीं होंगी, कुछ दिक्कतें नहीं आएंगी, कुछ समस्याएं नहीं होंगी, इस चीज की तो कोई गारंटी नहीं है, हो सकता है उसमें भी आए। इसलिए इस बात को भुलाकर हमें स्वयं में बदलाव करने की कोशिश करनी चाहिए। मतलब हम पकड़ पकड़ के एक एक इंसान में थोड़ी ना बदलाव करेंगे, तो क्या होगा, हमें खुद अपने आप से बदलाव की शुरुआत करनी होगी। हम बदलाव करेंगे और धीरे-धीरे हर एक चीज बदलती चली जाएगी। नेक्स्ट क्या दिया है, रोज त्योहार मनाएंगे। तुम्हारे विचार में क्या रोज त्योहार मनाना उचित है? क्यों? अब अगर डेली फेस्टिवल होंगे सोचो, तो आदमी डेली फेस्टिवल की तैयारी में लगा रहेगा, वही मनाता रहेगा, काम कब करेगा? ठीक है। और अगर त्योहार हम डेली मनाएंगे तो फिर त्योहारों का महत्व खत्म हो जाएगा, वो भी नहीं बचेगा। तो अब हमें नहीं मनाने चाहिए। क्यों? इससे क्या-क्या दिक्कतें आएंगी? अगर ये दिया है ना त्योहार मनाना अगर मनाना उचित है, क्यों? क्यों नहीं हम ऐसा होगा? तो क्या है, हमारे विचार से रोज त्योहार मनाना उचित नहीं है। इसके बहुत से कारण हैं, वे इस प्रकार हैं। तो हमने ये दे दिया कि इसके बहुत सारे कारण हैं। क्या कारण होंगे कि रोज त्योहार नहीं मनाना चाहिए? रोज त्योहार मनाने से मनुष्य इन्हीं में उलझा रहेगा और अन्य कार्य नहीं कर पाएगा। जाहिर सी बात है, जब हम लोग यहाँ फेस्टिवल होते हैं तो कितना हम लोग बिजी हो जाते हैं, खाना पीना, सजावट, साफ सफाई, ये वो बहुत सारी चीजें होती हैं, लोग उसी में बिजी रह जाते हैं। जब वो त्योहार की तैयारियों में ही बिजी रहेंगे, डेली डेली त्योहार होंगे उसी में बिजी रहेंगे, तो वो अपना कार्य तो कर ही नहीं पाएंगे। फिर उसके बाद लोगों पर इससे आर्थिक दबाव बनेगा। त्योहारों में बहुत खर्चे होते हैं, नई नई चीजें होती, तो क्या होगा, इससे पैसा ज्यादा खर्च होगा और हमारे अंदर, हमारे ऊपर आर्थिक दबाव बना रहेगा।
जीवन में उमंग शेष नहीं रहेगी, त्योहार जीवन में बदलाव लाते हैं और यदि रोज ही त्योहार होंगे तो उमंग के लिए स्थान ही नहीं बचेगा। अब क्या होगा, अब त्योहार क्या है, हमारे अंदर नया जोश भरता है। हम्म जब भी त्योहार होता है हम लोग कितनी खुशी से मनाते हैं, दोगुने उससे मनाते हैं। फिर अब ये सोचो अगर डेली वही उमंग बनी रहेगी तो क्या ये पॉसिबल है? हम हो ही नहीं सकता कि डेली सेम उमंग बनी रहे। अब आप देखो, आप एक दिन दिवाली या होली दिन के दिन खूब अच्छे से, होली के दिन खूब अच्छे से रंग खेल लेते हो, दिवाली खूब अच्छे से रात में पटाखे छुड़ा लेते हो, एक दूसरे से मिल लेते हो, सब हो जाता है। दूसरे दिन हम लोग कितना थकान महसूस करते हैं, रेस्टलेस फील करते हैं। तो क्या होता है, अब अगर डेली, अब आज त्योहार खत्म हुआ, कल दूसरे दिन फिर त्योहार है, फिर तीसरे दिन त्योहार है, तो क्या हमारे अंदर उतनी स्फूर्ति और उमंग बनी रहेगी उसको करने के लिए? नहीं। तो ये पॉसिबल ही नहीं है कि डेली फेस्टिवल मनाएं तो और हमारे अंदर वही उमंग और वही तरंग बनी रहे। लोगों का समय नष्ट होगा, जाहिर सी बात है, काम नहीं इतना त्योहार में लगे रहेंगे तो समय तो नष्ट होना ही है। त्योहारों की तैयारी महीनों पहले से आरंभ हो जाती है। यदि त्योहार रोज होंगे तो लोगों को उसकी तैयारी में समय देना पड़ेगा, इससे लोगों का बहुत समय नष्ट हो जाएगा। जाहिर सी बात है, महीनों पहले से होने लगती है। दिवाली की साफ सफाई घर में होगा, पकवान बनने हो एक हफ्ते पहले से बनने लगते हैं, सब होने लगता है। तो ये त्योहार की तैयारियों में बहुत समय जाता है। फिर सबसे बड़ी और मुख्य बात, त्योहारों का महत्व कम हो जाएगा। अब त्योहार हम मनाते हैं, उसका अपना एक कारण होता है कि ये त्योहार क्यों मनाया जा रहा है। तो अगर पर डे मनाएंगे तो जो मेन त्योहार है उनका तो महत्व ही खत्म हो गया, बचेगा ही नहीं महत्व कि क्यों मना रहे हैं भाई, कल भी तो त्योहार मनाया था, अब आज फिर त्योहार क्यों मनाए भाई। तो वो एक चीज ये भी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, सौ सौ स्वर्ग उतर आएंगे, सूरज सोना बरस आएंगे, दूध पूत के लिए बदल देंगे तारों की चाल। क्या ऊपर लिखी बातें संभव हो सकती है? कारण भी पता करो। जाहिर सी बात है ये बात संभव नहीं हो सकती कि स्वर्ग पे ले आए सूरज की किरणों के साथ सोना बरसे, ऐसा नहीं हो सकता है। कि हम सूरज की तारों की चाल बदल दें, ऐसा भी संभव नहीं हो सकता। तो ये संभव नहीं है चीजें। तो इसको क्यों नहीं संभव है कैसे बताएंगे, देखिए ये कवि कि ये बात संभव हो सकती है, असंभव सी बात तो है, लेकिन संभव हमने कैसे बताई थी, ये बात असंभव है लेकिन इसको अपने कार्यों द्वारा संभव कर सकते हैं। मतलब यहाँ पर कहने का मतलब है असंभव कार्य को भी हम संभव करेंगे मेहनत के कारण। तो क्या दिया, यदि मनुष्य मेहनत करे, मेहनत से ही वो धरती पर सौ सौ स्वर्ग उतार सकता है। प्रैक्टिकली देखा जाए स्वर्ग नहीं उतर सकता, सूरज की रोशनी से सोना नहीं बरस सकता, तारों की चाल नहीं बदल सकती, ये सब अगर प्रैक्टिकली देखा जाए तो ये नहीं हो सकता, लेकिन मेहनत से ऐसा माहौल क्रिएट किया जा सकता है।
तो सौ सौ सर उतर आएँगे। कवि के अनुसार यदि सभी मनुष्य एक साथ मेहनत करे तो पृथ्वी का हर स्थल लहलहा उठेगा, यानी खेती होगी, चारों तरफ हरियाली होगी, सब कुछ होगा, तो स्वर्ग जैसा ही माहौल होगा। उसकी सुंदरता इतनी अनुपम होगी कि मानो चारों ओर स्वर्ग उतर आया है, तो वो इतनी खुशहाली होगी तो वो स्वर्ग जैसा ही लगेगा। इस तरह हमारे द्वारा की गई मेहनत आने वाली पीढ़ियों के भाग्य को बदलकर रख देगी और वे हमेशा फलते फूलते हुए इस पृथ्वी पर रहेंगे। तो ये अगर प्रैक्टिकली अगर ये चीज देखी जाए तो संभव नहीं है, असंभव है, लेकिन मेहनत से हम ऐसा माहौल धरती पर बना सकते हैं। जैसे स्वर्ग में होता है चारों तरफ खुशी है, तो खुशी कैसे आती है? खुशी आती है हमारी मेहनत से। तो जब सब मिलके मेहनत करेंगे तो चारों तरफ खुशी ही खुशी होगी। कवि hum dharti ke lal ही क्यों कहना चाहते हैं, क्यों बोलते हैं ऐसा? लाल, हम धरती को अपनी माँ मानते हैं तो हम लाल कहेंगे। तो बेटा अपनी माँ की सबसे ज़्यादा केयर करता है, बच्चे अपने माँ की सबसे ज़्यादा केयर करते हैं और माँ भी अपने बच्चों की केयर करते हैं। तो हम इसको लाल इसीलिए कहेंगे क्योंकि हम इसको सबसे ज़्यादा प्यार करते हैं। फिर क्या होगा यहाँ पे, कवि hum dharti ke lal इसलिए कहना चाहते हैं ताकि वह मनुष्य का संबंध धरती से व्यक्त कर सके। जाहिर सी बात है, संबंध ही व्यक्त कर रहे हैं। माँ का बाला, माँ का लाल होता है, माँ का बेटा होता है, तो बच्चे क्या होते हैं, लाल होते हैं। तो वही संबंध को स्थापित करने के लिए उन्होंने बोला है। एक संतान का कर्तव्य होता है वो अपने माता पिता के लिए कुछ करे। जब तक धरती को माँ मानने लगते हैं या कहने लगते हैं तो उससे भावात्मक रूप से जुड़ जाते हैं। जब हम माँ बोलेंगे, भाई किसी को भी, हम अगर किसी को बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट देते हैं, कुछ बोलते हैं, अंकल आंटी बोलते हैं, एक अनजान व्यक्ति के लिए हमारे साथ वो अटैचमेंट नहीं रहता जब हम किसी के ज़्यादा नज़दीक होते हैं। तो जब धरती को माँ जैसा एक रिश्ता अगर हम दे देंगे तो जाहिर सी बात है हम उसको केयर करने लगेंगे, उसको सम्मान देने लगेंगे, उसके लिए हमारे साथ अटैचमेंट हो जाएगा। ये भावनात्मक संबंध हमें याद दिलाता है कि हमें अपनी माँ के लिए कुछ करना है, यानी कि हम अपनी धरती के लिए जो कुछ भी करेंगे वो संभव तरीके से करेंगे। सुख स्वप्नों के स्वर गूंजेंगे, इसमें सा अक्षर बार बार आया है। तुम भी नीचे लिखे वर्णों से वाक्य बनाओ और ध्यान रखो उस वर्ण से शुरू होने वाले तीन शब्द तुम्हारे वाक्य में होने चाहिए। तो क्या होता है शब्द का, ये वर्ण जैसे आपको दिए गए हैं यहाँ पर का, ता और दा। तो अब आपको कोई ऐसा वाक्य बनाना है, जैसे का से दिया है, का से कोई एक ऐसा वाक्य बनाना है जिसमें का तीन बार आया ही आया हो। तो क्या दिया है हमने, कागज की कश्ती चलती छन छन। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर का तीन बार आया है ना, ये देखिए का तीन बार आया है। हम्म, फिर क्या है, ता, ता को तीन बार किया, तीन तमगे तान कर चलते लाला जी। तो यहाँ पर क्या दिया, ये देखिए ता, ता और ता, ये ता तीन बार आया। फिर उसी तरह आपका दा आ रहा है, दा से क्या होगा, दान देना दानवीर कर्ण का कार्य था, दान देना दानवीर कर्ण का कार्य था। तो अब इसमें भी देखिए दा, दा और दा, ये तीन बार आया। तो आप ये देख रहे हैं वर्णों के साथ खेल रहे हैं हम। तो ऐसे चीजों को क्विक करने की कोशिश कीजिए कि कोई भी वर्ड्स ऐसे आए जिससे आपका वर्ड बन सके। तो आप कोशिश करिएगा, जैसे यहाँ पर तीन दिए हैं, आप कोई भी वर्ड ले लीजिए, जैसे कि आप ले लीजिए माँ ले लीजिए, चा ले लीजिए, पा लिए ले लीजिए, कुछ भी ले लीजिए। तो उनसे कोशिश करिए कुछ नए वर्ड्स को बनाने की, एक वाक्य बनाइए जिनमें जो लगातार दो तीन बार यूज किए गए हों। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है, कवि एक नया संसार बसाना चाहता है जहां मानव की मेहनत पूजी जाए, जहां जनता में एकता हो, जहां सब समान हो, जहां सभी सुखी हों। तुम्हें अपने संसार में ऊपर लिखी बातें नजर आती हैं या नहीं? इन बातों के होने या होने ना होने का क्या कारण है? तो अब जैसे कवि ने जैसे संसार की कल्पना करी, अगर हम अपने सामने देखें तो ऐसा संसार हमें नहीं दिखता है। इसके ना होने की क्या कारण है ये आपको बताने हैं। तो कैसे दिया, हाँ मुझे अपने संसार में ये बातें नजर आती हैं कि मतलब जैसे दिया एक नया संसार जहां मानव की मेहनत पूजी जाएगी, जहां जनता में एकता होगी, जहां समान होंगे सभी और सभी सुखी होंगे। तो ये जो लक्षण तीन दिखाया आपको दिए है ना, मेहनत पूजी जाए, जनता में एकता हो, सब समान हो, जहां सुखी हो। तो ये जो चीजें हैं आपको बतानी है आपके संसार में दिखती हैं या नहीं दिखती। तो क्या दिया है, नजर आती हमारे संसार में मानव की मेहनत पूजी जाती है, तभी तो आज वही लोग शिखर पर विद्यमान हैं जिन्होंने अपनी मेहनत के बल पर असंभव को संभव कर दिखाया है। यानी बहुत से लोग हैं, अब देखिए मंगल पे पहुंचना मुश्किल था, मंगल ग्रह पे पहुंचना मुश्किल था, लेकिन लोग वहां पे भी अपनी मेहनत और बुद्धि के दम पर पहुंचे, मतलब मशीन पहुंचाई। चांद हमारी धरती से इतनी दूर है, वहां पर मनुष्य पहुंचा। तो ये सब चीजें हैं। फिर क्या दिखाया यहाँ पर, यदि ऐसा नहीं होता तो अभी तक मानव सभ्यता समाप्त हो चुकी होती। ये बातें भी सच है जहां सबको समान रूप से देखा जाता है और जहां सब सुखी हैं। यदि ऐसा नहीं होता तो सारा संसार आपस में जुड़ा नहीं होता। आज सारे सा, हम सारे देश एक दूसरे के साथ व्यापारिक संबंध बनाए हुए हैं।
वह सारे एक दूसरे की संस्कृति और सभ्यताओं के विषय में जानने को इच्छुक हैं। ये सब प्रमाण है कि हमारे संसार के अच्छे होने का। तो कहने का क्या मतलब है, हमारा संसार अच्छा है, बहुत अच्छा है, जाहिर सी बात है हम उसमें रह रहे हैं, जीवन बिता रहे हैं, तो अच्छा ही है। तो ये तो चीजें ही हैं, वो क्यों अच्छा है, कारण क्या है? आप लोग अच्छे हैं, सब मेहनत करते हैं, मेहनत के दम पर सारी चीजें हासिल करते हैं, तो ये सब चीजें संभव है। हम देख रहे हैं और इनका क्या कारण है, मेहनत के कारण है, समानता है, एक दूसरे से व्यापार कर रहे हैं, एक दूसरे की संस्कृति सभ्यता को जान रहे हैं। नेक्स्ट है, तुम भी अपने संसार के बारे में कल्पनाएं जरूर करते होगे, अपने सपनों की दुनिया के बारे में बताओ। तो अब ये जो क्वेश्चन आया है इसमें सबके सपनों की दुनिया अलग-अलग होती है, ठीक है। अगर छोटे बच्चे से हम पूछेंगे कि तुम्हारी सपनों की दुनिया कैसी होगी तो बोलेगा चॉकलेट का पहाड़ होगा, चॉकलेट की नदी होगी, उसमें बहुत सारे जेम्स लगे होंगे, लॉलीपॉप होगा। तो हर बच्चे का अपना अपना एक अलग-अलग होता है कि उसका संसार कैसा होगा। छोटे बच्चा जो चाहता है उसको अपने संसार में चाहिए बहुत सारे खिलौने चाहिए, एक रेलगाड़ी चाहिए जिसमें वो बैठा हो, खूब सारे सॉफ्ट टॉयज हों। तो जो जिसको जैसा जैसा चीज अच्छी लगती है वो वैसा। वैसे आपकी दुनिया कैसी होनी चाहिए वो आप अपने हिसाब से लिख सकते हैं, लेकिन उसके लिए मैं आपको एक आइडिया दे सकते हैं, किस तरीके से लिखेंगे वो हम आपको बता रहे हैं। क्या है, हाँ मैं भी अपने सपनों के संसार के बारे में कल्पना करती हूँ, परंतु मेरे सपनों की दुनिया बिल्कुल अलग है। मेरे सपनों का संसार प्रदूषण मुक्त है, प्रकृति में सौंदर्य से भरपूर है। लोगों के घर इमारतों में नहीं होंगे बल्कि पेड़ों पर बने छोटे-छोटे घर होंगे। हम प्रकृति के बीच में रहकर पढ़ाई करेंगे और जीवन का आनंद उठाएंगे। तो जो चीजें होनी चाहिए, हम सोचते हैं कि हम प्रकृति के करीब रहें, हरा भरा संसार हो, ठंडी ठंडी हवाएं हो, तो ये जो इमारतें हैं वो नहीं होंगी। तो क्या होगा, हम पेड़ों पर रहेंगे, प्राकृतिक परिदृश्य में रहेंगे, तो ये सब चीजें प्राकृतिक माहौल बना रहेगा। तो इस तरीके से इस पाठ के सभी प्रश्न उत्तर यहाँ पर खत्म हुए। I hope यहाँ पर अपने द्वारा किए गए बहुत से प्रश्न हमने आपके सामने रखे हैं, तो ऐसे बहुत से प्रश्न आगे भी आपके सामने आते रहेंगे। मेहनत करते रहिए, आप धीरे-धीरे हर एक चीज बहुत ही ईजिली कर लेंगे। Thank you, bye bye.